नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल जेजेपी नेता दिगवजे चोटाला ने आज अपने निवास थान पर कारेकरताओं के साथ मुलाकात की मीडिया से बाचित करते हुए दिगवजे चोटाला ने संकेत देते हुए कहा कि दुश्यंत चोटाला डबवाली से विधानसभा का चुनाव लड़ सकते हैं उन्होंने कहा कि जेजेपी से मुख्यमंत्री पद का दावेदार ही डबवाली से चुनाव लड़ेगा साथ ही उनने कहा कि लोकसभा चुनाफ के लिए उनकी पार्टी पूरी तरह से तैयार है और बूत लेवल तक का कारया पूरा हो चुका है अपनी पार्टी के साथ आपके गठबंदन पर दिग्वजे चोटाला ने कहा कि समान सोच और समान विचारधरा वाली पार्टी से गठबंदन के लिए पार्टी की साकारात्मक सोच है आम आदमी पार्टी से गटबंदन के लिए तीन सदस्य कमेटी आप पार्टी के संपर्क में है इस मोके पर दिगवजे चोटाला ने इनेलो प्रदेश अधेक्ष अशोक अरोडा की मुख्यामंतरी से मुलाकात पर कहा कि इनेलो पार्टी की पहले दिन से ही भाजपा के साथ मिली भगत है इसलिए तो रैलियो में इनेलो ने भाजपा के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाई और आवलिक शेतर में पी एल पी ए संशोधन को लेकर सरकार की मनशा पर दिगवजे ने सवाल उठाए है उन्होंने कहा कि भाजपा को लोगों की चिंता नहीं है केवल अपने फायदे की चिंता है बिल्डर्ज और अपने चेहतों को फायदा पहुंचाने के लिए इसमें संशोधन किया गया है और इसी के साथ देखें पलपल की यह है खास रिपोर्ट पारिटी पूंटे त्यार है लोकसभा चुनाव के लिए और दस की दस लोकसभा नबे की नबे विदान सभा चुनाव पर बूत लेवल तक काम हम पूरा कर चुके हैं पारिटी की हलका लेवल और डिस्टिक लेवल की कारेकारणी और सबी एकाईयों की जो कारेकारणी है वो पूरी कर ली जा चुकी है जो बची हैं कुछ वो पूरी कर ली जाएंगी मैं उमीद करता हूँ कि जितना मजबूत संग्ठन आज जन्नाएक जन्ता पारिटी का बन करके उबराया है इस दोरान इस हिसाब से हम थंपिंग मिजॉरिटी में विदान सबा का चुनाव जीत कर जहां हर्याना में सरकार बनाने में आलसक्षम है वहीं लोकसबा का निकट भविश्य में जो चुनाव है उसमें भी हम बड़ी मात्रा में सीटें जीत करके केंदर की सत्ता के हिसेदार बनकर हर्याना के लोगों की हक रुकूक की अवाज देश की सबसे बड़ी पंचायत में मजबूती से उठाने में कामियाब होसके आने वाले भविश्य में मैं ये मानता हूँ कि ऐसे लोग जो लोगों के भले के लिए समाजवाद की विचारधारा पर गरीब और किसान कमेरे की सोच लेकर के साथ चलने को तयार हैं उनको हम साथ लेने को तयार भी हैं उनको ओन बोर्ड लेकर के अर्याना में और केंदर की सब्ता में भी एक मजबूत किसान कमेरे की अवाज बनने को तयार है और बनना भी चाहिए जहां तक आमादमी पारिटी के साथ विशे है इसको लेकर के पारि शाली जो है वो हमारा ग्राय शित्र है assa or शित्र में जो प्रिश्डापन है लगातार यहां के लोग सकता से बहुत दूर रहे nich मि पपंधर हुड़ाने तो विशिशत और पर 10 बीजेपी ने अगर किसी को नजर अंदाज किया तो इस शित्र किया आज आवशक्ता है कि इसे सत्ता का केंदर बना करके यहां का चोव मुख्य विकास करवाया जासके इस बात में कोई दुराय नहीं मैं डवाली में कल यह बात क्या करके आया था कि जो भी हमारी पारिटी का मुख्यमंत्री पद का उमिद्वार होगा वो डवाली से चुनाओ जरूर लड़ेगा आज भी मैं इस बात पर अडग हूँ कि डवाली सीट से चुनाओ हम जरूर लड़ेगे मैं तो डेवन से ही कह रहा हूँ कि ये सत्ता पक्ष में बैठे लोगों के साथ मिले हुए है सत्ता पक्ष में बैठे लोगों के खिलाव एक भी आवाज इनकी रैली में नहीं उठी सत्ता पक्ष में बैठे लोगों के साथ दिन प्रति दिन चाहे जीन के चुनाओ हो हो चाहे उसके पश्यात हो या उससे पहले की बाद हो ये भाती जंता पायटी के साथ जो आज किसान कमेरे को सुआमिनाथन का वादा नहीं पुरा कर पाई जो वन्रे को पेंशन नहीं दे पाई नौजवान को नोक्री नहीं दे पाई करमचारी को न्याय नहीं दे पाई और वेपारी को टेक्स के उलजन में उलजाकर छोड़ दिया देश की फोज के नाम पर गंदी राजनिती करती है उस बीजेपी के साथ जब यह हाथ मिलाने को त्यार हो गए जिन्होंने हरियाना के अंदर जाट आरक्षन के नाम पर 33 लोगों की जान ले ली पंचकुला के अंदर जो घटना गटी वो कोई भोल नहीं सकता जिस बीजेपी ने बिल्डर्स के साथ मिलकर के अरावली की पहड़ियों को भी बेचने का प्रयास किया है उस बीजेपी के साथ भी अगर ये मिल जाएंगे तो मैं ही मानता हूँ कि स्वर्ग में बैठे स्वर्ग है चौधरी देविलाल जी के लिए शायद उनकी आत्मा के लिए इस से ज़ादा ठेस पहुचाने वाली बात नहीं होगी कि उनकी बनाईवी पार्टी का कुछ लोग आज ये हाल कर देंगे संसोधन आज इस दोर में करना उसका कोई उचित्ते नहीं है जब इतने कड़े कानून और इस पे इतनी चर्चाएं हाई कोर्ट से ले करके माननिया उस्तम नियाले में हो चुकी हैं और इतने बड़े-बड़े फैसले आ चुके हैं इन्वायरमेंटल जो आज हमारे इलाके का उस शित्र का विशेश तोर पर गुर्णगावा का और अगर हम चाचा करें एंसी आर का जो हाल है और वर्ल्ड के पॉलूटेड मोस सिटी में आज वो आता है गुर्णगावा का तो शायद अभी पीछे अकवार में अमपड़ रहे थे कि वो दुनिया का ही सबसे ज़्यादा प्रदू शेहर बन गया है वहाँ पर इस तरह से पहड़ियों के साथ छेड़ शार्ड करना इस देश के अंदर जो है वो पॉल्यूशन के करन उनकी जान जाती है तो बीजेपी की सरकार तो हम डेवन से कहते आये हैं कि इनको लोगों की चिंता नहीं इनको सिर्फ अपने फाइदे की चिंता है ये बिल्डर्स के फाइदे के लिए ये अमानी जैसे लोगों के के लिए रफैल का विमान जो है उच्छे सो करोड का सोला सो में खरीच सकते हैं तो ये कुछ भी कर सकते हैं इसलिए ये सुप्रीम कोड का जो फैसला है हम इसका स्वागत करते हैं और जो अपरेल में अकली तारीक लगेगी तो इस पर कड़ी से कड़ी कारवाई भी होनी च कर दो के लिए फैसला लिया है कि 723 प्रवार वो जो हाउसिंग बोर्ड में शिफ्ट किये गए हैं उनको ओनर्सिफ दे गए हैं नहीं हाउसिंग बोर्ड के जो फ्लैट्स हैं जिसको हम ये सनेर के साथ में जो बने हुए हैं इनके तो बहुत खस्ता आरात हैं और ये तो ब प्लोट आवर्ड किये जाने चाहिए ये फ्लैट देने से काम नहीं चलेगा अब अपने पश्रों को फ्लैट्स में लेके थोड़ी रहेगा ये तो बड़ी दुर्भागे पून बात है इसकी हमकड़ी निंदा करते हैं और उमीद करते हैं कि सरकार जो है इस पे फैसला ले और इनने प्लोट देने का काम करें और जन्राइक जन्ता पाइटी थेड के लोगों के साथ इस मामले में खड़ी है और उनके लिए हर संगर्ष के लिए संगर्ष रत है